हेलो अज जैसे करन जा रहा है प्लस बाइन दी स्टार्ट करन जा रहा है इस टड़ी फिजिक्स दी तो ए यह गा यूनिट वन ते चैप्टर वन ने पार्ट वन या वीडियो दा ठीक है एद वच दो या तैन पार्ट ओन गे एस चैप्टर दे फर्स्ट दे और देखो सब तो पहला फिजिक्स है की फिजिक्स दी साथी स्टडी है गिया विच डील्स विद दी नेचर एंड नेचरल फिजिकल फिनॉमेनास दे नार डील कर दिया जे में के ग्रेविटेशन हो गई सानु पता के चंदरमा जो के साथ डा नेचरल सैटलाइट है अर्थ साथ यार दोड़े रिवाल्व करदा क्यों करदा या फोर्स ऑफ ग्रेविटेशन दी वजा दे नार एक बॉड़ी दी दूजी बॉड़ी दे नार ग्रेविटेशनल पुल हों दी या इस अनु सारे नों पता या सारे फिजिक्स दे अंडर ही हों दिया मोशन वड़ी सो ए किwid проб कारा है सकते हैं किनोरा के दिने जिए को मॉवबल जीज देनन पर और मॉशन में अपर स्पीड अर्थ भाइश में नेतिёмी जा टार देखिए होगा है दीक देखा है पर मैवन्नाल पर सो लोत जीघनी बाइवंतарे और सンタर सकते हैं Earth, Moon, आर्थ, मून हैं इस एक बाडियां बाडियां और आज़ा, इस एक अखना देख सादे हैं, या मैक्रोस्कोपिक बाड़ देख हो नहीं है, ज्यादा प्रसकोपिक बड़ और देख हो नहीं है, फ्रस्ट, स्टॉपिक बाडिया जादा जीजह ठीक है, जो में मून हो गाय इत आलसो डिल्स विद दा मोशन एड एकलिब्रियम ओफ ए सिस्टम दे एकलिब्रियम दे नाड भी डिल कार दिया जिम्हें के कोई चीज आर्थ ते मून एक दूज दे नाड इनन स्टेट ऑफ एकलिब्रियम ताहीं मून आर्थ नू शाड के दूर नी जानदा ठीक है जिए वो बैलेंस डिस्टेट दे बच होंदा है फिर राकेट पर्पल्चंद भी होंदा है और रॉकेट जड़ा गैसा नू नीचे नू प्रपेलर कारदा है इस करके उनो उपर ले पास एनू ड्रैग मेलदा है एस तरीके नाड राकेट उपर नू चारदा है ते एह अग्य बदन थे अग्य बदन थी स्टडिय शेक्रानिक्स डिल करते हैं नेक्स्ट साथेकल नियुक्ष थर्मो डाइनमिक्स, थर्मो डाइनमिक्स थे महत्त है भी थे थे तंपरिचर करांगें. heat pump, heat transfer systems, cold system थो is hot system W Whichест यह थर्मडायनमिक थार्च अधरए निदेर मपरमिक का रेध्रिज्डटर सेल अगे ही होगत है और शुष्ट होगाओ कैने स्य न्यों हम से नेड़ों क्यों चांगा डिय है तो सारे हीट इंजन होंदी है, क्योंकि हीट नाल ही कम कर दे है, केमिकल एनर्जी, हीट एनर्जी वचा चेंज होंदी है, ता ही जाग कर दे है, So, Efficiency of Heat Engine अजी थर्मो डाइनमिक्स पढ़ांगे, Coefficient of Performance, यह होंदी है, जिते हीट सक होंदी है, जिमेंके रेफ्रीजरेटरां वगरा देवाचे, इतने Coefficient of Performance होंदी है, So, Next, सदी सदी केड़ी होंदी है, Electrodynamics देवाचे, Electro तो उसी पता लग गई जानदा कि Electro दा मार्लब हैगा, Electricity देना डील कर दिया, So, Electricity, Magnetism and Electromagnetism, Electromagnetic Wave, Electromagnetic Wave दो से की सामेच देया, Electricity plus Magnetism, दोना नों कमबाइन करके, जेडी वेवान दिया, वोनु कहन दिया, Electromagnetic Wave, So, एदेवचा से की पढ़ाँगे, Coolum दे लाउज, Oistad दे, एदे मैगनेटिसम दे लाउज, Oistad ने काफी कॉश काम की था, Ampere Circuiter लाउ, Ampere दे लाउ भी आपढ़ाँगे, एदे एदे एंपेर करंट दे लाउज भी होंदी है, ते Faraday, ते Maxwell दे लाउज भी पढ़ाँगे, ते ओध वच होरों से की स्टड़ी कराँगे, करंट दी, Magnetic Field दी, Electric Field दी बगएर आपगएरा, यह सारी हैं स्टड़ी के दे लाउज एदे लाउज ही कराँगे, So next, साथे को फिजिक्स दा केड़ी ब्रांचाओं दी है, Sound जाँ Acoustics दी, So एक ही करदा है, Sound वेव दी, Propagation दे लाउज दी डील करदे है, Sound वेव जेड़ी होन, एमें थांदास दमाँ पे, Sound वेव जेड़ी होनों ट्रेवल कारने ले, कोई मीडियम चाहिदा है, ठीक है, होन एक क्वेश्चन होनदा है, के Sound सब तों जादा ट्रेवल केड़ी चीज दे बच्च करदा, वेव जेड़ी होन एक मॉलिक्यूल, दुझे मॉलिक्यूल नों अपनी वाइब्रेशन दा, वेव अगे फर्दर तीजे न दा फिर चौते न दा, एस तरीके नार पहले सिस्टम तो लाएके, अखीले मॉलिक्यूल तक जेड़ी है साउंड दी वेव पहुंचांदी है, स्टील दे बच्च रादर देन एर, एर देवचे सब तो ट्रेवल कर दी है साउंड, ते स्टील दे बच्च सब तो बाद कर दी है, वाटर जेड़ा इंटरमीडिये ट्रायन दा है, ठीक है, इस तरीके नार साउंड ड्रैवल करता है, तो लाइट और उप्तिक्स अभी बहुत ज़्यादा इंबोटन टॉपिक है, अब तो बिच्च दे नार बादर दी नार इस तरीके नार इस तरीके नार साउंड ट्रेवल करता है, जा अप्टिकल फिनोमिने, रेफ्लेक्षन रिफ्रेक्षन ते होरे इंट्रफेरेंस डिफ्रेक्षन यह सारी चीजां स्केट्रंक एंडिया है एक white light लाइट, seven colors दे बचे, । बैंडिंग हो जान दी है, उन्हों कहेंदे है, split हो जान दी हम जान, ठीका जी, ते propagation of light, light के में propagate कार दी है, जांके में travel कार दी है, lenses दी study हो गई, mirror दी हो गई, reflection, reflection, bending of light, light, हलके medium तो पार, medium बचे जान दी हम बेंड हो दी है, जिम्हें के for example air तो ग्लास बच जदो जान दी तर लाइट बेंड हो जान दी है एदी study हो गई interference diffraction तर पोलराइजेशन दी लाइट दी हो गई एच आसी relativity पेच भी असी पढ़ांगे जो भी particle light दे equivalent travel कर दे speed दे light दी speed के निया हो थिया 3 x 10 पावर 8 meter per second ठीक है जी 3 x 10 पावर 8 meter per second इन इस भी 1 second दी वच इनने meter travel कर दी light so next है कि साटे को nuclear physics एक ही कर दी है atomic दे nuclear देना डील कर दी है अगला है अपने को पार्टिकल फिजिक्स हर एक चीज हर एक matter हो नीते है matter केड़ी केड़ी ऐसी कहने solid liquid ते gas तैन तरादिया matter हो नीते है तैन तरादिया matter पार्टिकल देनाल ही राल के बान दी है solid देच पार्टिकल बहुत closely packed हो दे है लीकोर देवेचे comparatively थोड़ी loose packed होंदे तै गैस देवेचे बहुत ज्यादा loose packed होंदे है ठीक है तै एस है यह पार्टिकल दी श्टडी ते करी करी पार्टिकल दीनाल मेल के मान दी है अगला साथा टॉपिक है quantum mechanics दा quantum mechanics दा mechanical behavior of particle in subatomic world subatomic world देवेचे एक पार्टिकल केस तरी के नाल behavior करता है एक ते ओसनों केंदिया quantum mechanics quantum mechanics दे उत्ते बहुत सारी study modern world देवेचे चाल रही है quantum computing भी आजकाल बहुत चल रही है ते next onward generation देवेच quantum computers बहुत अगे तरकी करनागे सो ए साथा से के सारी physics दे टॉपिक ते ए तो अगला हो दा साथा physics दा scope किया ठीका जी physics केडी केडी चीज तक deal कर दिया scope दबच की होंदा है physics दा scope दा मादलब होंदा है पे एक heavenly body जेडी के 10 to power 36 meters जा किलो मीटर दी हो सक दिया एतों लेके 10 to power minus 15 meter तक दी बाड़ी दे बैच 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 मादलब anybody body तो लेके any shorty body दे motion जान जिन्निया भी दे बैच फिसिकल फिनॉमेनस होंदे इसे डील कर दी यह सारा इदा scope या फिसिक्स दा जो नेक्स्ट वीडियो जाल दी था नो मेल होई तो थेंक्यू सब्सक्राइब करो मेरे चैनल थेंक्यू जी